यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ प्रॉट पुल इस वालओ की जान यहां बालबाल बची तबाही की वीडियो आप सीचीटी टीवी में देख रहे हैं, फैद ह होगएं पुलिस वालों ने भाग कर किसी तरह से अपनी जान बचाई,। लैंड स्लाइड है था हिमाचिल के विलासपूर में जो cctv में कैद हो गया पुलिस वालों ने किसी तरह से भाग कर अपनी जान बचाई देख सकते हैं आप तस्वीरों में तो बिलासपूर से लाइब पहारी गिरने का ये वीडियो सामने आया है cctv में ये नजारा कैद हुआ है देखिए कितनी बुरी तरह से ये लैंड स्लाइड हुआ है किस तरह से बड़ी मुश्किल से दो पुलिस वालों ने यहां से भाग कर अपनी जान बचाई है ड्यूटी तो आप एक बार फिर से देखिए कितनी बुरी तरह से यहां लैंड स्लाइड हुआ है पहाड़ी गिरने का ये लाइब वीडियो है जो आपको दिखा रहे हैं दो पुलिस वाले यहां ड्यूटी पर तैना थे अकर वो यहां से फॉरण ना भागते तो उनकी जान जरूर च तस्वीर है जब लैंड स्लाइड के बाद का नजारा आप देख रहे हैं बुरी तरह से तबाही हुई है इस लैंड स्लाइड के बाद पहली तस्वीर में लाइव आप देख रहे हैं CCTV में कैद हुआ लैंड स्लाइड का ये नजारा जहां से पुलिस वालों ने बड़ी मु अपने दर्शकों को अभी लाइफ फोटेज के जरीए सीसी टीवी में जो नजारा क्या दूआए किस तरह से भाग कर एक लैंड स्लाइट से बचे हैं पुलिस वाले बिलासपूर में यह अक्सर होता है रिशु वहां पर अभी क्या हालात है रिशु वहां पर और क्या इस सब कोई अलर्ट नहीं जारी किया जाता इन इलाकों में भारी बरसात की वजह से हर साल इस तरह से अचानक कभी भी लैंड स्लाइड हो जाता है तबाही होती है वो अलग लोगों की जान जाती है वो अलग कोई अलर्ट नहीं जारी किया जाता कभी क्या नुक्सान हुआ है रिश्यू वहाँ पर कितना महाली नुक्सान हुआ है इस लैंड स्लाइट से रास्ता बिलकुल रुख गया है लोगों के आने जाने के लिए विवस्था कब दुरुस होगी आपने बताया रास्ता रुख गया है कितना वक्त लगता है रिश्यू वाग की तरफ से यहां पर जल्दी मार्क को खोल दिया जाएगा जल्द रास्ते को खोल दिया जाएगा रिश्यू बात की तस्वीरे भी हम दिखा रहे हैं अपने दर्शकों को अक्सर इस तरह से बिलास्पूर में नजारे देखने को मिल जाते हैं रिश्यू बिल्कुल जगद रबिविन इस्थानों पर लैंड साइड हुए हैं लेकिन बिवाग की तरह से जगज़ा जेसे में लगाई गई हैं और जम दियराते को खलवारे के पूरी पूरी पोश्चिश की जा रही हैं बहुत शुक्रिया लीश्यू आपका आप जोड़े हमारे साथे से हम खबर पर बहुत बहुत शुक्रिया आपका बिलास्पूर की यह तस स्लाइड होने के बाद आपको नजर आ रहा है एधर शिमला के कियारी में बादल फटने से भारी तबाही हुई है जिसमें दरजनों गाडियां मलबे में फस गए और कई दुकानों में पानी भर गया पानी की वजह से महारक्का सारा समान खराब हो गया जिसे दुकान दारू क काफी नुक्सान हुआ है सेव के बगीची और पैदल रास्ते भी इस आपदा में बह गए हैं बादल फटने से तबाही का मनजर है अचानक कोई बारिश ने किसी को संभलने का मौका तक नहीं दिया करीब एक दरजन से जादा गाडिया मलबे की चपेट में आ गई है तो ही माचल के शिमला में केयारी का ये दूसरा नजारा है अचानक बादल फट गया भारी बरसात हो गई और बादल फटने की वज़े से पानी के तेज बहाओ में बहुत सारी चीज़े बह गई गई लोग तो लोग गाड़ियां भी इस चपेट में आ गई है आपको रदा दे ल पानी में डूब चुकी है अचानक पानी के तेज बहाओ ने अचानक तेज बरसात में लोगों को संभलने तक का मौका नहीं दिया लोगों के जरी जरूरी सामान बरबाद हो गया है रास्ते रुग गए हैं यहां पर फुलमिलाकर लोगों की जिन्दगी बहुत मुश्किल हो गई है यहां पर शिम्ला के क्यारी की तस्वीर हैं जो आप देख रहे हैं कि क्यारी में बादल फटा है जिसके बात का यह नजारा आप देख रहे हैं अचानक पानी के तेज बहाओ ने लोगों को संभलने का मौका नहीं दिया गाडियां आधिस जादा पानी में डूब गई जरूरी सामान बर्बाद हो गया लोगों का और आम जिन्दगी बुरी तरह से प्रभावित हुई है झाल